गुड मॉर्निंग इंडिया आप सभी लोग का स्वागत आपके इस चैनल पर तो मैं को लगा चाहे के साथ आप लोगों से बात करते हैं आप आप भी अपना दे स्टार्ट करते हों कि गरम अगरम शाय से मैक्सम। भूग ऐसा नहीं के 100% भी 90% भी तो करते हैं ओर मैं को लगता है कि हमयासाय डे स्टार्ट करो एक फ्रेस दोरी के साथ कोन न्यूटए होता है क्यूंकि जब आप कल कर लास तो कलड़ दीन होता है समय जो भी प्रॉबरम सही है क्या रही dice के तो आपको अपके साथ चीज़ ही गलत हो रही है और जब आप दिन में ट्राइ करते हैं उसको सॉल करने का तो कई बार उतने एजिली सॉल नहीं होती है तो ठीक है जब यकिन मानिये बहुत बार ऐसा होता है कि जिस प्रॉब्लम को हम प्रॉब्लम सोचते हैं अगर आप उसको नेक्स दे जब मॉर्निंग में उठने के बाद जब उस प्रॉब्लम को देखने के तुसरा है कि प्रॉब्लम सॉल हो जाएगी लेकि उत्ती वड़ी नहीं रहती है तो जब भी कोई असा लगता है कि प्रॉब्लम बहुत बड़ी है और आप इस दम मेंटली हिल जा रहे हूं या इरिटेट हो जा रहे हो तो मेंको लगता ह में प्रॉब्लम सच में कितनी बड़ी प्रॉब्लम उसके लिए next day का वीड करना जी मॉन निक उठो आप असके वाद आराम से चाय के वेटरो अपने आप से बात करो कि सच में में प्रॉबलम किती बड़ी हैं? मैं कोुल लगता है कि प्रॉबलम सॉल तो नहीं होगी। सिब सोने से और दूसरे दिंवी उठने से प्रॉबलम सॉल नहीं होती है. लिकि एक बेटर जो अंडेस्टन इंघ जनुए ज़रू आ जाता है। मतब आपको सोचने का जो तरीका होता है, वो हो जाता है, या आपको जो लोग जितने खराब लगते हैं, उतने खराब नहीं लगते हैं, तो मैं को ऐसा लगता है कि यह चीज बड़ी इंपोर्टेंट है कि आप बेटर वे में उसको हैंडल कर सकते हो, तो थोड़ा सा आप हमे चीज तो मैं भी, मैं भी लेंड करते जाता हूं और जो मैं लेंग में, आपके साथ सेर भी करते जाता हूं, ही तो मेरा काम है कि मैं आप लोग साथ सेयर करते जाऊ हम तो मैं तो बुलूं को कि हैं अर नीजियर स्टार्ट करें फ्रेस लुड से स्टार्ट करें कि जो भी आपकी प्राभलम से पैषले कुछ दिनों की पिष्ले कुछ मंथ की उसको आराम से नोट डाउन करें, सोचे कि उसको क्या बेटर सॉल्विशन किया जा सकता है, क्योंकि आपका सॉल्विशन कोई देगा नहीं, अगर आप किसी फ्रेंड के पास जाओगे, या बहुत कोई आपका इंटेलिजेंट फ्रेंड है, वो आपको सॉल नहीं करेगा, या जादा दिमाक लगाए, वो सजेशन दे देगा, ऐसा नहीं कि वो आइनालिसिस करेगा आपकी, और उस प्रॉब्लम के जड़ तक जाएगा, क्यों प्रॉब्लम हो रही है, क्या बेटर सॉलिस हो उनसा, तैसा नहीं, उसको कुछ बोलना, इसलिए बोल देगा, ठीलिया, तै जबादा में चैलेंजेस है, डाइए बाइडेंजेस है, जहां तक मैं अनकिता हूँ कि ऐसा और अज कोई नहीं होगा, जिसके लाइप में चैलेंजेस ना, और आज की डेट में क्या है कि सभी लोग सही है, जो दो लोग होते हैं, दोनों के बीच में जो ब्रेक अब होता ह लेकिन प्राबलम या कि बीच में गाट की अपने चाहिव को बहुत है अब प्लेंट वह फीजिए शॉपल्य सबके में किस्ट्रोंग रीजन कि मैं कितना सही हूं, सब की पास strong reason है, सब mentally अपने आपको उस region में डालते हैं और जब वो आप strongly जब believe करते हो, सामने बाल भी strongly believe करता है कि सही हो, तो फे गलत कों हुआ, तो गलत 또 situation होगे, गलत तो condition होगे, और जब situation हो, condition ही गलत होती है तो फिर लोग break up हो जाता है, नहीं दुशिए बस ऐसी है बद ठीक हैं कभी-जी आपके चाल जानी पर दो लोगों की नीट पड़ेगी तो उसका भी इंपोर्टेंस तो उतना ही होगा आप खुझा के लिए तो डिसाइड नहीं कर सकते तो इसलिए में को लगता है कि जिन्दगी को पुझ सही तरीके से जीने का ट्राइ करते हैं जितना हो सकते हैं और आप दिनो दिन जैसे से आप आगे बढ़ते जाओगे तो आपको और आपको समझ आएगा कि यार अंडेस्टेंगी की वह डिफरेंट जैसे आप सोचते हो आज से पांस साल बाजब आप सब्सक्राइब करते हैं इसके सोचने का नजरी अलग होता है एक जॉब वाला जो वेक्ती होता है उसके सोचने का नजरी अलग होता है एक वो जिसके दो बच्छे होते उसके सोचने का नजरी अलग होता है एक कार्परेट में जो काम करता है उसके सोचने का नजरी अलग हो दे के सुरुवात एक दम फ्रेस माइंड से कीजिए चल ओके थैंक यू